हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? होप you doing well. तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे Nifty इंडेक्स और Bank Nifty इंडेक्स के बारे में कि कल के Trading सेशन में आपको Bank Nifty इंडेक्स को किस प्रकार ट्रेड करना है और कौन-कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स है जिनके अकॉर्डिंग आप अपना ट्रेड प्लान कर सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हम Nifty इंडेक्स की बात करते हैं। Nifty इंडेक्स का डेली चार्ट स्क्रीन पर लगा हुआ है और दोस्तों पिछले दो वीक से हम बात कर रहे हैं कि Nifty इंडेक्स में एक रेंज बनी हुई है। जब तक इस रेंज का ब्रेकआउट नहीं होगा या इस रेंज का ब्रेकडाउन नहीं होगा तब तक हमें कोई भी बड़ा मूवमेंट देखने को नहीं मिलेगा। दोस्तों ये रेंज डाउन साइड में सत्रह हज़ार सात सौ साठ के आसपास है और अप साइड में ये रेंज अठारह हज़ार दो सौ पैंसठ के आसपास है। तो ये लेवल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। डेली चार्ट पर दोस्तों अभी भी ये लेवल वैलिड है। जब तक इन लेवल्स का ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन नहीं होगा तब तक हमें अच्छा मोमेंटम देखने को नहीं मिलेगा। इसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं कि इंट्राडे में हमें Nifty इंडेक्स को किस प्रकार ट्रेड करना है, क्योंकि ये जो रेंज मैंने अभी बताई है ये बहुत बड़ी रेंज है, इसको हम इंट्राडे में ट्रेड नहीं कर सकते। तो इंट्राडे के लिए दोस्तों मैं यहाँ पर आपके सामने 15 मिनट का चार्ट ओपन करता हूँ और उसके बाद हम देखेंगे कि Nifty इंडेक्स में कौन-कौन से लेवल इंपॉर्टेंट है जिनको आप इंट्राडे में ध्यान में रख सकते हैं और उनके अकॉर्डिंग आप इंट्राडे में ट्रेड प्लान कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि Nifty इंडेक्स में एबीसीडी पैटर्न का फॉर्मेशन हो रहा है और दोस्तों यहाँ पर एबीसीडी पैटर्न के अकॉर्डिंग अगर हम लेवल्स की बात करें तो यहाँ पर दोस्तों हमें कल के Trading सेशन में 18,100 के आसपास से करेक्शन देखने को मिल सकता है, क्योंकि दोस्तों आज के दिन जो ये इम्पल्स बनी है इसका करेक्शन कल के Trading सेशन में आ सकता है। दोस्तों Nifty इंडेक्स की जो क्लोजिंग आई है अठारह हज़ार छप्पन के आसपास आई है, यहाँ से भी इस इम्पल्स का करेक्शन आ सकता है। लेकिन दोस्तों थोड़ा बहुत गैप अप ओपन होता है तो भी हमें 18,100 के लेवल को ध्यान में रखना है। इस लेवल के आसपास से करेक्शन आ सकता है। अगर करेक्शन आता है तो हमारा जो पहला टारगेट होगा वो 18,030 के आसपास होने वाला है और इसके नीचे अगर Nifty इंडेक्स निकलता है तो हमारा जो अगला टारगेट होगा वो 17,920 के आसपास या 930 के आसपास हम लेकर चल सकते हैं। और दोस्तों Nifty इंडेक्स इस लेवल के भी नीचे आता है तो हमारा जो थर्ड टारगेट होगा वो 17,850 के आसपास होने वाला है। तो ये तीन टारगेट हम इंट्राडे में लेकर चल सकते हैं अगर कल के Trading सेशन में इस इम्पल्स का करेक्शन आता है। अगर दोस्तों 18,100 के आसपास से करेक्शन आता है तो एबीसीडी पैटर्न वैलिड होगा। अगर इसके ऊपर निकलता है तो एबीसीडी पैटर्न वहां पर इनवैलिड हो जाएगा और वहां पर हम दोस्तों लॉन्ग पोजीशन को कंसिडर करेंगे और हमारा जो पहला टारगेट लॉन्ग में होगा वो होगा दोस्तों इस लेवल के आसपास। और दोस्तों लेवल है अठारह हज़ार एक सौ बीस के आसपास का लेवल, ये लेवल, और इसके भी अगर ऊपर निकलता है तो हम यहाँ पर अठारह हज़ार दो सौ पचास के आसपास अपना अगला टारगेट रखने वाले हैं। और दोस्तों अगर मार्केट अठारह हज़ार दो सौ पचास के ऊपर कंसोलिडेट होता है तो हमें यहाँ पर अठारह हज़ार दो सौ पैंसठ के लेवल का ब्रेकआउट भी देखने को मिल सकता है। लेकिन दोस्तों हमें डायरेक्ट ब्रेकआउट पर ट्रेड नहीं करना है। अगर ये वापस पुल बैक लेता है और इस लेवल के आसपास होता है तो हम यहाँ पर एंटर करेंगे और हमारे यहाँ पर जो स्टॉप लॉस होगा वो बहुत ही छोटा होने वाला है। तो दोस्तों इस लेवल के आसपास हम ट्रेड कर सकते हैं अगर अठारह हज़ार दो सौ पैंसठ के लेवल का ब्रेकआउट कल के Trading सेशन में देखने को मिलता है। तो दोस्तों इस प्रकार हम इंट्राडे में Nifty इंडेक्स में अपने ट्रेड को प्लान कर सकते हैं और इन लेवल्स के अकॉर्डिंग हम अपना स्टॉप लॉस और टारगेट प्लान कर सकते हैं। अब हम दोस्तों बात करते हैं Bank Nifty इंडेक्स के बारे में कि Bank Nifty इंडेक्स में कल के Trading सेशन में हमारा क्या ट्रेड सेटअप बन रहा है और कौन-कौन से लेवल इंपॉर्टेंट है Bank Nifty इंडेक्स में। तो दोस्तों Bank Nifty इंडेक्स में भी डेली चार्ट पर वही रेंज वैलिडेट है। यहाँ पर दोस्तों पिछले दो वीक से ये रेंज बनी हुई है। जब तक इस रेंज का ब्रेकडाउन या ब्रेकआउट नहीं होगा तब तक हमें कोई भी अच्छा मोमेंटम देखने को नहीं मिलेगा और हम इस रेंज के अंदर ही ट्रेड करते रहेंगे। तो दोस्तों अभी भी डेली चार्ट पर जो Bank Nifty इंडेक्स की रेंज है वो इकतालीस हज़ार पाँच सौ साठ डाउन साइड में है और अपर साइड में जो रेंज है तैंतालीस हज़ार पाँच सौ अस्सी के आसपास की रेंज है। ये रेंज बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रेंज है। इस लेवल के ऊपर ही हमें अच्छा मोमेंटम देखने को मिलेगा। इसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं कि इंट्राडे में हमें Bank Nifty इंडेक्स को किस प्रकार ट्रेड करना है और इंट्राडे में कौन-कौन से लेवल है जिनको हम ध्यान में रख सकते हैं और उनके अकॉर्डिंग अपना ट्रेड प्लान कर सकते हैं। तो दोस्तों इंट्राडे के लिए जो हमारे पास लेवल निकल कर आ रहे हैं उनमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेवल है बयालीस हज़ार साठ के आसपास का लेवल। इस लेवल के नीचे अगर Bank Nifty इंडेक्स निकलता है तो हम यहाँ पर शॉर्ट पोजीशन को कंसिडर करेंगे और दोस्तों हमारा जो टारगेट रहने वाला है वो इकतालीस हज़ार सात सौ पचास के आसपास का टारगेट हम कल के Trading सेशन में शॉर्ट पोजीशन में लेकर चल सकते हैं। और दोस्तों हमें लॉन्ग पोजीशन को कंसिडर करना है बयालीस हज़ार चार सौ साठ के ऊपर अगर Bank Nifty इंडेक्स सस्टेन करता है तो हम यहाँ पर लॉन्ग पोजीशन बनाएंगे और अगर इस रेंज के अंदर रहता है तो हम कोई भी ट्रेड प्लान नहीं करने वाले हैं। इस रेंज के अंदर हमें कोई भी ट्रेड नहीं करना है। दोस्तों हमें ट्रेड तभी करना है जब बयालीस हज़ार साठ के नीचे Bank Nifty इंडेक्स निकलता है तो हम शॉर्ट पोजीशन कंसिडर करेंगे। और दोस्तों अगर बयालीस हज़ार चार सौ साठ के ऊपर Bank Nifty इंडेक्स सस्टेन करता है तो हम यहाँ पर लॉन्ग पोजीशन को कंसिडर करेंगे और हमारा जो टारगेट रहने वाला है वो बयालीस हज़ार सात सौ के आसपास रहने वाला है। तो दोस्तों लॉन्ग पोजीशन को हमें इन लेवल्स के अकॉर्डिंग ही कंसिडर करना है। इसके अलावा दोस्तों Bank Nifty इंडेक्स में कल के दिन फ्लैट ओपनिंग होती है या थोड़ी बहुत गैप डाउन ओपनिंग होती है और गैप डाउन ओपन होने के बाद Nifty इंडेक्स इस लेवल के आसपास आता है, बयालीस हज़ार साठ के आसपास आता है तो भी हम यहाँ पर लॉन्ग पोजीशन को कंसिडर कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो ट्रेड बनेगा वो यहाँ पर रिस्क ट्रेड बन सकता है, क्योंकि ये जो लेवल है अगर ब्रेक हो जाता है तो यहाँ पर शॉर्ट पोजीशन को हम कंसिडर करने वाले हैं। तो यहाँ पर दोस्तों अगर आप अग्रेसिव बाई करना चाहते हैं तो इस लेवल के आसपास भी आप बाइंग पोजीशन को कंसिडर कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों ये अग्रेसिव ट्रेड है, इसमें आपकी विनिंग की प्रोबेबिलिटी बहुत ही कम होने वाली है। फिर भी दोस्तों आपको यहाँ से बाउंस देखने को मिल सकता है। अगर बाउंस देखने को मिलता है तो यहाँ पर आपको बयालीस हज़ार चार सौ पचास के आसपास का बहुत ही शानदार टारगेट देखने को भी मिलेगा। लेकिन दोस्तों ये रिस्क ट्रेड है, आप चाहे तो यहाँ पर बाइंग पोजीशन को कंसिडर कर सकते हैं। अगर आप सेफ जाना चाहते हैं तो इस लेवल को आप अवॉइड कर सकते हैं। इस लेवल का अगर ब्रेकडाउन होता है तो ही हम यहाँ पर शॉर्ट पोजीशन को कंसिडर करने वाले हैं। तो इस प्रकार दोस्तों आपको Bank Nifty इंडेक्स में अपने ट्रेड को प्लान करना है। इन लेवल्स के अकॉर्डिंग आप अगर ट्रेड करेंगे तो आपकी जो विनिंग प्रोबेबिलिटी होगी वो बहुत ही हाई होने वाली है। इन लेवल्स के अकॉर्डिंग अगर आप ट्रेड करेंगे तो आपको प्रॉफिट होने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा होने वाले हैं। इसके अलावा दोस्तों कल के Trading सेशन में बयालीस हज़ार सात सौ का लेवल भी ब्रेक हो जाता है तो यहाँ पर आपको अगले टारगेट के रूप में तैंतालीस हज़ार एक सौ चालीस के आसपास का लेवल भी देखने को मिल सकता है। तो इस प्रकार दोस्तों आपको इन लेवल्स को इंट्राडे में ध्यान रखना है। कोई भी ट्रेड प्लान आप करते हैं तो इन लेवल्स के अकॉर्डिंग आप ट्रेड प्लान कर सकते हैं। इस प्रकार दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आगे आने वाले वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, कीप लर्निंग।